NEET को लेकर जो कंट्रोवर्सी चल रही थी उसे लेकर Supreme Court का बड़ा फैसला आया है। उस फैसले में क्या कहा गया है? उस फैसले में कहा गया है कि पंद्रह जो स्टूडेंट हैं उन्हें या तो री Exam में बैठना पड़ेगा या उन्हें जो Grace Marks मिले थे वो हटाकर नया स्कोर कार्ड उन्हें जारी किया जाएगा। अगर वो स्टूडेंट जैसे 720 नंबर किसी स्टूडेंट के आए हैं और उसे 20 नंबर Grace Marks से मिले थे तो नए जो Supreme Court का आदेश है उसके तहत अब उसके जो नंबर होंगे वो 700 हो जाएंगे। अगर वो वो वाला जो कार्ड है स्कोर कार्ड उससे संतुष्ट है तो अच्छी बात है, वरना उसे री Exam में बैठने का मौका दिया जाएगा जो कि 23 जून को होना है। एनटीए आज शाम को इसे लेकर नोटिफिकेशन भी जारी किया कर देगा। जो 23 जून को दोबारा से पंद्रह बच्चों का Exam होगा उसका रिजल्ट 30 जून तक आ जाएगा ताकि जो स्टूडेंट है वो जुलाई से होने वाली काउंसलिंग में हिस्सा ले सके। इस मामले पर बाकी क्या अपडेट है वो समझने के लिए हमारे साथी न्यूज़ रूम में मौजूद हैं सोम। सोम से जानते हैं। सोम, इस पर क्या क्या अपडेट है वो थोड़ा बताइए दर्शकों को।
अपडेट से पहले ज़रूरी है कि हम इस चीज़ को एक, एक बैकग्राउंड समझें कि Supreme Court में क्या मांग की गई थी। तो बेसिकली तीन याचिकाएं थी। पहली याचिका फिजिक्स वाला के सीईओ अलख पांडे की थी। दूसरी याचिका एसआईओ के सदस्य हैं अब्दुल्ला मोहम्मद फैज़ और डॉक्टर शेख सर, रोशन उनकी थी। और तीसरी याचिका एक NEET के उम्मीदवार की ही थी। तो बेसिकली इन तीनों याचिकाओं का मोटा माटी लब्बुलबाब ये है कि अनियमितताएँ हैं, विसंगतियाँ हैं Grace Marks देने में, और इसको आप एड्रेस करें। और जब तक ये नहीं हो जाता, तो अगर एक बार मैं तीनों याचिकाओं का एक बेसिक कंटेंट मैटर आपको बता देता हूँ कि जो अलख पांडे ने याचिका दायर की है, उन्होंने तो दो हज़ार दो ऐसा क्लेम किया है कि बीस हज़ार candidates और स्टूडेंट्स के उनके पास दस्तखत भी हैं। तो उनका ये कहना है कि जिस तरह से एनटीए ने, जो जिस बॉडी ने इस Exam को कंडक्ट करवाया है, उसने Grace Marks दिए हैं, वो मनमाना है, आर्बिट्रेरी है। तो उनका ये कहना है कि रैंडमली उन लोगों ने साठ सत्तर नंबर दे दिए। साठ सत्तर नंबर बहुत ज़्यादा होते हैं Grace Marks के लिहाज से। दूसरी याचिका जो लगाई है वो अब्दुल्ला मोहम्मद फैज़ और डॉक्टर शेख रोशन की, उन्होंने ये कहा है कि वो भी वही मांग कर रहे हैं कि फ्रेश एग्जाम्स कराए जाएं और ये जो जिस तरह से इन्होंने दिया है वो मनमाना है, रैंडम है। आ, क्योंकि उसमें उन्होंने वो वो वाला पॉइंट रेस किया है जिसके बारे में हम लोगों ने शायद पहले भी बात की होगी, जिस बारे में चर्चा है कि सात सौ अठारह और सात सौ उन्नीस नंबर कैसे मिल सकते हैं, ये तो स्टेटिस्टिकली पॉसिबल ही नहीं है। तो आप सात सौ अठारह कैसे पा सकते हो? पंद्रह तक के नीचे तो नेगेटिव मार्किंग समझ में आती है, पर अगर अठारह कैसे हो रहा है, दो नंबर तो कटने का कोई सवाल ही नहीं अगर आपके सब सही हैं तो। तो ये एक तरह से असंभव है, उनका कहना है। तो इस उनका भी ये कहना है कि इसको वापस लिया जाए और री Exam कंडक्ट कराया जाए। साथ में वो ये भी कह रहे हैं कि चूंकि कहीं कुछ कुछ सेंटर्स पर ये भी आरोप हैं कि आ, धांधली हुई है या नकल हुई है या इस तरह की चीज़ें, तो जब तक उसकी जांच पूरी नहीं हो जाती है तब तक जो है इसको जो काउंसलिंग होने वाली है, जो ग्रेजुएट्स फ्रेश ग्रेजुएट्स हैं उनकी काउंसलिंग पर भी रोक लगाई जाए, ये दूसरी याचिका में कहा गया है। जो तीसरी याचिका में कहा गया है वो हमारे नीट की उम्मीदवार हैं जारिप्ती कार्तिक, उन्होंने उनका कहना है कि जो नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला है, जिस आधार पर आपने Grace Marks दिए हैं वो ही फ्लॉड है, वो ही ठीक नहीं है। तो अच्छा, इसको भी थोड़ा थोड़ा सा समझने की चीज़ है कि कैसे दिया गया है। तो Disha Panchal versus Union of India case Supreme Court में, उसके आधार पर जो ग्रेवियांस रिड्रेसल कमेटी थी उसने जो सिफारिशें दी थी उस आधार पर इस बार के कॉम्पनसेटरी मार्क्स तय किए गए हैं। अब जैसे एग्जाम कुछ सेंटर्स पे जैसे ये बताया जा रहा है कि हिंदी के आदमी को अंग्रेजी का पेपर दे दिया, अंग्रेजी के आदमी को हिंदी का पेपर दे दिया, जो समय निर्धारित है उतना समय में एग्जाम नहीं दे पाए, थोड़ा कम थोड़ा ज़्यादा में दिया, तो उस चक्कर में हम NEET मार्क्स वो ग्रे, ग्रे, Grace Marks देंगे। तो Grace Marks कैसे देंगे, तो वो एक कमेटी की सिफारिश पर दिया। इसी सिफारिश, इसी फॉर्मूले को चैलेंज किया आ, गया कि ये ऐसे नहीं होगा, तो उन लोगों ने एक नई कमेटी स्थापित की और उसके बाद उस कमेटी के जो सिफारिशें हैं उसके आधार पर ये बात सामने आई। उन लोगों की मीटिंग हुई अभी 10, 11 और 12 जून को, और उस पर ये बात फिर आई कि ये जो नए ग्रे, Grace Marks दिए गए पंद्रह सौ तिरसठ उम्मीदवारों को, उसको वापस लिया जाए और उनसे कहा जाए कि अगर आपको अपने नतीजे पर भरोसा है, एतबार है, तो आप फिर अपना जो मार्क्स आया हुआ है बिना Grace Marks के उसके आधार पर अपनी रैंक चुन लीजिए और या फिर रिटेस्ट दीजिए और फिर आपका जैसा भी वो आएगा नतीजा आएगा उस पर आप करें। तो ये तीन याचिकाएं थी, इसी के आधार पर Supreme Court ने ये फैसला लिया है।
तो अब Supreme Court का कहना है कि जो स्टूडेंट जिनको 720 नंबर मिले थे और उनको Grace Marks मिले थे, तो उनके पास दो ऑप्शन है, या तो वो दोबारा से एग्जाम में बैठें जो कि 23 तारीख को होने वाला है, पंद्रह स्टूडेंट, या तो वो आ, उनके Grace Marks हटकर जो अपडेट स्कोर कार्ड बनेगा उस पर एग्री हो जाएं।
हम्म। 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 सही। हम्म। हम्म। राइट। राइट।
मसलन अगर 720 में से हम मानते हैं 20 नंबर Grace Marks के मिले हैं तो 700 नंबर मिलेंगे उस स्टूडेंट को, या तो वो उससे संतुष्ट हो जाए या तो वो बैठे नए एग्जाम में तेईस को।
हम्म। जी जी। हम्म। नया Exam। हम्म।
तो क्या उम्मीद लगती है, पंद्रह स्टूडेंट हैं, फिर से ये सब एग्जाम में बैठेंगे?
थोड़ा इंसान स्केप्टिक होता है हमेशा, क्योंकि वो वन टाइम थी, मतलब कोई भी एग्जाम, जैसे हम लोगों ने भी तैयारी की है तो हम लोग इस चीज़ का प्रेशर समझते हैं कि जैसे आप तीन सौ पैंसठ दिन तैयारी कर रहे हो तो फिर एक दिन का इम्तिहान, वैसे ही इस बारे में बहुत बहस है अकादमिक जगत में भी कि एक भाई आपका एक्सीडेंट हो गया, आप कुछ भी इस तरह की कोई भी अनहोनी घटना, उस दिन आपका दिमाग नहीं क्लिक किया, आप उस दिन अच्छे मूड में नहीं है, बहुत सारी चीज़ें निर्भर करती हैं, तो इंसान थोड़ा रिकंसिडर करता है, थोड़ा सोचता है कि नहीं मैं जो आ गया वो भी ठीक ही है, उसमें मुझे अच्छा रैंक मिल जाएगी, अच्छा कॉलेज मिल जाएगा। क्योंकि अभी जैसे जो 720 नंबर सड़सठ बच्चों के आ गए हैं, उस पर कल नीट का क्या एनटीए का क्या जवाब था कि संख्या बढ़ी है अभ्यर्थियों की भी और जो फुल नंबर ला रहे हैं उनकी भी, यानी कि कंपटीशन भी और ज़्यादा टाइट हो गया है। तो उसको देखते हुए इंसान कैलकुलेट करता है अपनी स्थिति की क्या मैं इससे बेहतर कर सकता हूँ या मुझे इससे थोड़ा सा पीछे बैक ट्रैक कर लेना चाहिए, इतने पे संतोष कर लेना चाहिए, क्योंकि वो एक दिन का मामला होता है। वो ऐसा नहीं है कि आपकी पूरी काबिलियत को एक पेपर जो है वो जाँच लेगा कि आप हो सकता है बहुत अच्छे डॉक्टर बन जाते लेकिन उस पर Exam नहीं निकाल पाए आप आप तो ऐसा भी ऐसे भी केसेस होते हैं। तो उस मामले में थोड़ा इंसान सोचता है, थोड़ा स्केप्टिक तो ज़रूर डेफिनेटली रहता है, पर फिर भी देखते हैं कि कितने सारे लेंगे। वो हम लोग के लिए भी वो सरप्राइजिंग होगा वो नंबर कि पंद्रह सौ तिरसठ में से कितने आते हैं दोबारा देने के लिए।
और केंद्रीय शिक्षा मंत्री का भी बयान आया, उन्होंने क्या कहा वो थोड़ा सा आप अगर हमारे दर्शकों को बता दें।
उन्होंने उन्होंने तो बेसिकली जो धांधली और जो आरोप लग रहे हैं, जो बिहार के कुछ सेंटर्स पर ये आरोप थे कि यहाँ पर गुजरात के, राइट, गुजरात के भी कुछ सेंटर्स पे आरोप थे, तो उनको उनका ये कहना है कि उसमें जो दोषी हैं उनको नहीं बख्शेंगे बख्शेंगे नहीं और छोड़ेंगे नहीं।
और गुजरात का भी। बख्शा नहीं जाएगा।
तो धर्मेंद्र प्रधान ने अपनी जो नई कैबिनेट लेकर जो नई जिम्मेदारी है तो उसमें सबसे पहला कदम जो।